हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। जैसे ही कोई महिला प्रेग्नेंट होती है, उनको लगता है कि pregnancy ke dauran relation banane se उनके होने वाले बच्चे पर बुरा असर पड़ेगा और इसी वजह से वो relation बनाने को अवॉइड करना शुरू कर देती हैं, जिसकी वजह से दोनों के बीच में दूरियां आने लगती हैं। ऐसे में ये समझना बहुत ज़रूरी है कि किन महिलाओं को pregnancy ke dauran relation नहीं बनाना चाहिए, relation बनाने से क्या-क्या नुकसान होते हैं और relation बनाने से कौन-कौन से फायदे होते हैं। तो आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि pregnancy ke dauran आपको relation banana chahiye ya nahi, relation बनाने से आपको क्या परेशानी हो सकती है और relation बनाने से आपको क्या-क्या फायदे हो सकते हैं। तो आप हमारे इस video को पूरा जरूर देखें। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपके सभी सवालों के जवाब दे सकूं। तो चलिए सबसे पहले हम ये समझते हैं कि क्या आपको pregnancy ke dauran relation banana चाहिए। तो एनसीबीआई की रिपोर्ट के अनुसार अगर किसी प्रेग्नेंट महिला को relation बनाते वक्त कोई भी तकलीफ नहीं हो रही है तो गर्भ में पल रहे बच्चे को किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा, क्योंकि गर्भ में पल रहा बच्चा यूट्रस के अंदर पूरे तरीके से स्वस्थ और सुरक्षित रहता है। लेकिन एक बात का ध्यान जरूर रखें कि relation बनाते वक्त पेट पर प्रेशर ना पड़ रहा हो। इसके अलावा अगर आप pregnancy me relation बना रहे हैं तो अपने पार्टनर से सहमति जरूर ले लें, क्योंकि इस स्थिति में महिला की इच्छा का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। इसके अलावा relation बनाने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर बात करें, ताकि डॉक्टर आपको ये बता सके कि आपकी pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है और relation बनाने से आपकी pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं आएगी। अब बात करते हैं कि किन महिलाओं को pregnancy ke dauran relation नहीं बनाना चाहिए। यदि किसी महिला का कई बार मिसकैरेज हो चुका है या फिर मिसकैरेज होने के चांसेस हो तो उस महिला को pregnancy me relation नहीं बनाना चाहिए। या फिर pregnancy के सैंतीसवें हफ्ता से पहले डिलीवरी होने के चांसेस हो तो भी आपको pregnancy me relation नहीं बनाना चाहिए। इसके अलावा अगर एमनियोटिक फ्लूइड की थैली में रिसाव हो रहा हो तो भी आपको relation नहीं बनाना चाहिए। या फिर प्रेग्नेंट महिला को किसी भी तरह की ब्लीडिंग की समस्या हो रही है तो इस कंडीशन में भी आपको relation नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि इससे इन्फेक्शन हो सकता है जो आगे जाकर के बहुत बड़ी परेशानी खड़ी कर सकता है। इसके अलावा अगर किसी महिला को pregnancy ke dauran उनके प्राइवेट पार्ट में ऐंठन की प्रॉब्लम हो रही है या फिर समय से पहले उनका सर्विक्स खुल जाता है तो भी उनको relation बनाने को बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके घर में जुड़वा बच्चे हैं या फिर एक से ज़्यादा बेबी हैं तो भी आपको relation बनाने को अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको प्लेसेंटा प्रीविया जैसी प्रॉब्लम है तो भी आपको relation नहीं बनाना चाहिए। इन सभी कंडीशंस में डॉक्टर भी आपको relation बनाने को मना करते हैं। फिर भी अगर आप relation बनाना चाहते हैं तो आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर बात करें, ताकि वो आपको बता सकें कि relation बनाने से आपकी pregnancy में कोई भी प्रॉब्लम तो नहीं आएगी।
अब बात करते हैं कि pregnancy ke dauran अगर आप relation बनाते हैं तो महिला को कौन-कौन सी परेशानियां आ सकती हैं। तो इसमें सबसे पहली परेशानी है गर्भाशय में संकुचन होना। जब भी आप relation बनाएंगे तो उस कंडीशन में हो सकता है कि कभी-कभी आपको गर्भाशय में संकुचन होने लगे, या फिर relation बनाने के बाद आपको दर्द महसूस हो, या फिर हो सकता है कि relation बनाते वक्त आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द महसूस हो। इसके अलावा आपके प्राइवेट पार्ट या उसके आसपास के एरिया में ऐंठन भी महसूस हो सकती है। प्राइवेट पार्ट से ब्लीडिंग या फिर स्पॉटिंग भी हो सकती है। एमनियोटिक फ्लूइड का रिसाव भी शुरू हो सकता है। अगर pregnancy me relation बनाते वक्त लापरवाही बरतते हैं तो ये सारी परेशानियां आपको हो सकती हैं। अब अगर आप relation बनाना चाहती हैं तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि pregnancy ke dauran relation बनाने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होंगे। सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि pregnancy ke dauran relation बनाने से आपके बेबी को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचता है, क्योंकि आपका बेबी एमनियोटिक फ्लूइड की थैली में सुरक्षित रहता है। इसके अलावा आपका सर्विक्स भी बंद रहता है, इसलिए pregnancy ke dauran relation बनाने से कोई भी नुकसान नहीं पहुंचता। अब बात करते हैं कि आपको कौन-कौन से फायदे होंगे। तो उसमें सबसे पहला फायदा है तनाव में कमी। Pregnancy ke dauran वैसे ही आपको बहुत ज़्यादा तनाव होने लगता है। ऐसे में अगर आप pregnancy ke dauran relation बनाते हैं तो आपकी बॉडी में एंडोर्फिन्स नाम का हार्मोन रिलीज होता है, जो कि प्रेग्नेंट महिला और गर्भ में पल रहे बच्चे दोनों को खुशी का एहसास देता है, जिससे दोनों को रिलैक्स फील होता है। साथ ही साथ आपके शरीर में ऑक्सीटोसिन नाम का हार्मोन भी बनता है, जिससे आपको नींद भी अच्छी आती है और आपके जीवन में तनाव भी कम हो जाता है। दूसरा फायदा है पेल्विक एरिया की मसल्स में मजबूती होना। देखिए, pregnancy की तीसरी तिमाही में relation बनाने से पहले जो वीक एरिया की मांसपेशियां होती हैं वो मजबूत हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपको नॉर्मल डिलीवरी करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। साथ ही साथ आपको डिलीवरी में होने वाले दर्द से थोड़ा सा आराम भी मिलेगा। तो ये भी एक फ़ायदा है जो कि आपको pregnancy ke dauran relation बनाने से मिलता है। तीसरा फ़ायदा है ब्लड प्रेशर का कंट्रोल में रहना। Pregnancy ke dauran relation बनाने से आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में अगर pregnancy ke dauran relation नहीं बनाया जाता है तो ब्लड प्रेशर की समस्या होने लगती है, जिसकी वजह से प्री एक्लेम्पसिया जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो ये भी एक फ़ायदा होता है जो आपको pregnancy ke dauran relation बनाने से मिलता है। चौथा फ़ायदा है इम्यूनिटी पावर में इम्प्रूवमेंट। Pregnancy ke dauran महिला के शरीर में कई तरीके के बदलाव आते हैं, जिसकी वजह से शरीर में इम्यून सिस्टम बिगड़ जाता है। ऐसे में अगर आप pregnancy ke dauran relation मेंटेन करती हैं तो ये कई हद तक सुधर भी जाता है। ऐसे जी जनरल की रिपोर्ट के अनुसार pregnancy ke dauran relation बनाने से आईजीए बढ़ने से गर्भवती महिला को सर्दी, जुकाम जैसे इन्फेक्शन से सुरक्षा मिलती है। तो ये भी एक फ़ायदा होता है जो कि आपको relation बनाने से मिलता है।
तो अब आपको पता चल गया होगा कि pregnancy ke dauran आपको relation banana chahiye ya nahi, pregnancy ke dauran relation banane se कौन-कौन सी परेशानियां होती हैं और आपको क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करें। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपके सभी सवालों के जवाब दे सकूं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।